मतुरा के महला थाना में परिवार परामर्श के द्वारा पती पतनी का आपसी समझोता कराने के बाद उन्हें घर भेज़ दिया गया और दोनों पती पतनियों को भविश में दोबारा न जघडने की हिदायत देते हुए दोनों को मिल जुल कर रहने के लिए कहा गया मत्रा के थाना हाईवेच छेत्र इस्तिस्वरस्तिकुंड की रहने वाली विवाहता ने अपने पती पर मार पीट और उत्पीडन करने हितू शिकायती पत्र महला थाने में दिया था जहां महला थाने पर तैनाध पुलिस कर्वीयों द्वारा सूजबूच का पर्चय देते हुए दोनों परिवारों के बीच आपसी समझोते के तहट राजी नामा करा दिया गया दोनों ही परिवारों को अपने अपने घर भेज़ दिया गया अमोवन देखा जाता है कि जरासी बात को लेकर विवायत महलाएं अपने सुसराडियों के खलाब शिकायती पत्र देकर करवाही की मांग करती हैं और इस तरह से कई परवार बिछुड़ भी जाते हैं इसी की रोक्था महेतू महला थाने पर लगातार ये प्रियास किया जा रहा है कि आपसी समझोते के तहर दोनों परवारों का राजी नामा करा दिया जाए जिससे की भविस्ट में किसी भी तरह की कानूनी प्रिक्रिया से बचा जा सके और अपने परवार को दिखरने से बचाया जा सके वहीं मैला थाने पर पहुंचे दोनों परवारों ने जानकारी दी तरी बाजी बेसिटर और राजी नामा कोई दिखरने से नाम लक्ति जो फुसी है इसी क्या कًا चाहा एक आप आपका राजी नामा कराया है तो क्या कुछ कहना चाहोंगे संतोस चोवा पर स्पैजले से तो यहां मैं तुम्हारा बबली कहां से आई हो कौन सा थाना लगता है तो यहां कबसे केश चला था तुम्हारा दूसरी तार्थिप पढ़िये क्या हुआ आज आज हम जाना चाना है अपने गारे को राजी नामा हो गया है तो किस तरीके से राजी नामा किया है आपने किन मुद्दों को लेकर के राजी नामा हुआ है जैसे पहले तुम्हारा जगड़ा हुआ होगा किस बात को लेकर जगड़ा हुआ था किस बात को लेकर जगड़ा हुआ था तो अब यहां तुम्हारा राजी नामा कराया गया है तो आज केमी तारीक है तुम्हारी 27 मी तारीक है तुम्हारी नामा कराया है। पुलिस प्रिसासन के लिए क्या कुछ कहना चाहेंगि यहां जो महला वनें जिस तरीके से महनत की है तुम्हारा था